दोस्तो ये कहानी उस समय की है जब पूरी दुनिया में एक अजीब सा वायरस सेलने की वज़े से सिर्फ कुछी लोग बचे थे जो सर्वाइफ कर पा रहे थे और इनी में से एक परिवार था जिसमें सिर्फ लड़कियां ही रहती थी लेकिन इस परिवार की जिन्दगी तब पंजर पंजर निकाल कर बाकी के बचे समान को अपने गाडन में दफना देती हैं इसके बाद हमें यहां पर उनके चूते भाई पपू पत्री को दिखाये जाता है जो कि यहां पर बैठा सोच रहा होता है कि भेंड चुक मेरा दोस् जोगिंदर जहरीला सही कहता था कि अजू नाम का एक और भाई था जो कि कई सालों पहले घर चोड़कर भाग गया था अभी हां पर यह सबी घर वाले मिलकर कुछ अजीब सा रिच्वल करते हैं जो कि इनकी यादों को ताजा रखने में इनकी मदद करता है अब अगले दिन अंडी जंगल में पहरा दे रही ह क्योंकि अब इनको भी कोई ऐसा चाहिए था जो उनकी तरपती बिल्ली को शांत कर सके अब क्योंकि उनकी मा को भी मजदूरी करे काफी सालों चुके थे और उसका कुवा भी सूक चुका था इसलिए वो उपने कुवे को भी गीला करवाने के लिए उस आदमी को यहां पर बुखने के लिए मान जाती है, इसके बाद इनकी माय ने बताती है कि घायल आदमी के पेरों पर टांके कैसे लगाए ஜाते हैं, फिरंते कि राध में पपु पथरी की मा उसे बिस्तर बांद दिया करती थी क्योंकि उससे राध को मजदूरी वाले सपने आते थे, लेकिन ज अब यहां पर उस आदमी को अपना नाम तो याद नहीं होता, लेकिन वो कहता है कि बाहर सब कुछ तबाओ चुका है, और जादतर लोग अपनी याददाश खोकर पागल हो चुके हैं, अब पपू पत्री भी उस आदमी के आने से खुश नहीं था, लेकिन अंडी उसे यकीन दिलाती है कि वो आदमी बिल्कुल भी खतरनाक नहीं है, फिर अगले दिन मा संडी से कहती है कि तुमने दो दिन पहले जिस आदमी को दफनाया था, उसे बाहर निकालो और उसके शरीद को वर्निंग के रूप में घर के बाहर लटका दो, अब उनकी ये बाते सुनकर उस अ और ये तेरे लिए खतरनाक साबित हो सकता है, लेकिन अंडी उसकी बातों पर ध्यान नहीं देती, फिर एगले दिन मा संडी को देखते हैं, जो उस आदमी से पूछती है कि तुम मुझे बताओगे कि घोडा कैसा दिखता है, तबी वो आदमी उसे कहता है कि रुक, मैं उससे में वहाँ पर तोड़ फोड़ करना शुरू कर देता है, और कहता है कि भेंड से मुझे नहीं होता है, ये सब बक्ती, मुझे तो बस बजाने के लिए एक रश्यन दे दो, तबी अपने भाई का पागलपन देखकर अंडी उस आदमी को खोल देती है, ताकि वो उसके बहन नहीं मानता, और नहीं मैं तुमारे लिए ऐसा महसूस करता हूँ, फिर अगले दिन अंडी उस आदमी को ब्रश लाने के लिए कहती है, इसके बाज जब ब्रश लेने जाता है, तो वो वहाँ पर संडी को देखता है, जिसके हाथ में एक मैमोरी बॉक्स था, अब संड पर दिनम मंडी को देखते हैं, जो की गाडन में उस आदमी और अपनी बहन अंडी को दबा दबा कर मजदूरी करते हुए देखती है, अब उन्हें ऐसा करते हुए देख, उसकी बिल्ली भी गीली होने लगती है, और तबी उससे कुछ याद आता है, वो याद करती है कि उ कौन मजदूरी कर रहा है, फिर ये कैकर जब मंडी वहाँ से चली जाती है, तो उस आदमी को वहाँ पर मंडी का वो बॉक्स मिलता है, जिसमें उसका एक नैकलेस भी मिलता है, अब ये देखकर उसे एक आइडिया आता है, वो उसका नैकलेस चुरा लेता है, और सभी से कहत अब ये सुनकर उसकी मा अंडी पर गुस्सा करने लगती है और उसे कहती है कि तुम सभी बहनों में सबसे बड़ी थी इसलिए मुझे तुम पर जादा भरोसा था लेकिन जब से तुमने अपने भाई राजू से ही अपनी पिंकी पिटवाई है तब से तुमने हमारी सारी उम पपू पत्री को देखते हैं जो कि मंडी के बिस्तर पर चड़कर उसके साथ मजदूरी करने की कोशिश करता है लेकिन तबी मंडी उसे रोग देती है क्योंकि अभी उसका ये सब करने का मूड नहीं था फिर जब इसके बारे में उस अजनभी को पता चलता है तो वो मंडी लेकिन तबी वो आदमी उसकी मा को पकड़ लेता है और उसका गला घुट कर उसे मा डालता है इसके बाद वो आदमी उसकी बॉड़ी को पपू पत्री के पास जाकर रख देता है ताकि लोगों को ये लगे कि उसे पपू पत्री ने मारा है लेकिन ये सब देखकर पपू याद रखने बिल्कुल नहीं दे सकता कि उस बुढ़िया को मैंने मारा है फिर वो जनभी उसे ही हाँ पर ये भी बताता है कि मुझ पर इस वायरस का कोई असर नहीं होता इसलिए मैं अपनी यादधाश नहीं बूल सकता वही दूसी तरफ अंडी उस बॉक्स को देखने लगती है और उसे ये देखकर वो टाइम याद आता है जब वो जंगल में पहरा दे रही थी फिर जब उसने देखा कि एक आदमी उसके पास आ रहा है तब उसने उसे मार दिया था लेकिन जब वो उसका चहरा देखती है तो वो काफी डर जाती है क्योंकि वो आदमी उसका भाई राजू था अब अपने भाई को मारने की दुख में अंडी इतना ज़्यादा पागल हो गई थी कि उसने अपने मास्क को ही उतार दिया था लेकिन अंडी उसकी एक नहीं सुनती तबी वो अजनबी भी वहाँ पर आ जाता है और मंडी से अंडी को बाहर जाने देने के लिए कहने लगता है इसके बाद उन दोनों को ये भी पता चलता है कि पपू पत्री अपनी सारी याददाश खो चुका है इसके बाद जब अंडी बाहर जाकर अंदर आती है तो वो काफी खुश लग रही थी जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो जिसके बाद वो अजनभी राजु बन जाता है और अंडी अब मंडी बन जाती है वही संडी मंडी की बेटी बन जाती है और पपू पत्री उन सभी का भाई बन जाता है अब जैसे जैसे दिन बीटते जाते हैं, अंडी भी अब राजु की तरह बिना मास्क पैने ही बाहर गूमने लग जाती है फिर एक दिन पपू पत्री अचानक से ही जमीन खोथता है और उसे वहाँ पर अंडी और संडी के नेकलेस के साथ दो कंकाल मिलते हैं जिससे हमें पता चलता है कि माने यहाँ पर पहले रहने वाले लोगों के नाम और नेकलेस को संभाल कर रखा था जिसके बाद उसने नए लोगों को उनकी पहचान दे दी, वहीं वो आदमी भी चुपके से पपू पत्री को देख रहा होता है फिर जब वो आदमी उनके पास आ रहा है तो वो अपनी बंदूग उस पर तान देता है लेकिन तभी वो अपना मन बदल लेता है और उस बंदूग को पपू पत्री पर तान देता है क्योंकि यह पपू पत्री का दिमाग सड़ चुका था इसलिए वो उसे मार कर इस नए आदमी को पपू पत्री बनाना चाता था दरसल दोस्त उस फैमली का ये कॉंसेप्ट था कि जो भी यहां पर अपनी यादश को बुला देगा उसे मार कर किसी नए इंसान को उसकी पहचान दे दी जाएगी इसलिए ये जो फैमली थी वो भी कोई असली फैमली नहीं थी क्योंकि यहां पर रहने वाले सबी लोग अलग-अलग थे और उन्हें भी पुराने लोगों की पहचान दी गई थी और इसी के साथी ये कहानी यहीं खत्म हो जाती